योगी राज में आखिर क्यों तड़प तड़प कर जान दे रही हैं गोवंज गोश अरक्षन के बाद भी हाला जसके तस्वनी हुए हैं माता कहे जाने वाली गाएं का हाइवे पर मरना आखिर कब जाकर बंध होगा यूपी के मुख्या मान्य योगी आदित्येनाथ यहां गोश अंवर्दन की बात करते हैं वहीं योगी राज श्री कृष्ण की नगरी में ये गाएं नित रोज अकस्मिक परस्षितियों में मरने को मजबूर है बले हैं गोश अवर्दन के लिए सरकार दोरा लाख दावे किये जाते हैं उनके संडरक्शन के लिए अने को गोशालाय खोली जाती हो लेकिन ये सबदा वादे तो तब धाराशाई होते हुए नजर आते हैं जब गोवंश हाईवे पर अवारा घुमते हुई नजर आती है अग्यातवानों की चपेट में आकर घायर हो जाती है और बाद में वहीं तड़ब तड़ब कर अपनी जान दे देती है ऐसे में ग्रामिडों की सूचना पर ना तो कोई भी गो रक्षक दल वहां पहुँचता है और ना ही गो सेवा होस्पिटल से गो एम्बूलेंस आती है मानविट्या तब शरम शार होती हुई नजर आती है जो मुहा फ्लाई ओवर पर देखने को मिला यहां गुरुवार की रात दो अग्यात आवारा गोवंश की किसी अग्यात वहान के आगे आजाने से मोके पर ही मोत हो गई गोवंश का शवशत विशत हालत में राजमार्क पर ही पड़ा रहा गटना सल से हजारों वहान निकलते रहे लेकिन कोई भी उनको साइड में करने के लिए आगे नहीं आया ऐसे में जब संगटन भारते जन सेवक संग के कारे करताओं को मिर्त गोवंश की सूचना मिली तो उन्यानन फानल में इक अच्छा होकर गोवंश को हाईवे से हटा कर उसका अंतिन संसकार करवाया संगटन के संस्तापक सोरग सिसोधिया ने कहा कि सरकार गाएं सरक्षन के लिए 900 रुपे महीने गोव पालकों को देती है गोवंश की सरकार में गोवंश की सरक्षन किया जा रहा है उतने ही जादा गोवंश आवारा घूम रहे है हुए उतने बादी उनकी मोटे पर ही है और बंपीर आलत थे कि उतने हालत ही अनकी पहले जेवकर संगे मीश समस्त कारिक करता है आपके सोरब से संदिया नकी राणा गोरब से संदिया गोरब ठाकॉर देवा ठाकॉर इसनु भाई घुर्चर आपने किसी गोरख ख्यक्दल को या पर किसी को सूचित किया करने की सोचा और उसी गोबत्स वाली जगह पर हमने एक पेंट में आया है और उसी का पेंट का हमने पूरा बड़े होने तक उसका देख रेक का संक्रत लिया है कि उसको हम इसी भी कीमत पर बहुत अच्छा बहुत चायादार अरक्ष्ट बनाएंके यह हमने संक्रत लिया है करता है दोर कदीश यहां जैसा कि देखने को मिला है कि दो दोगोशाला है फिर भी गोवन रोड पर मरने के लिए मजबूर है इसके लिए आप किसी जम्मेदा ठेराने चाहूं कि इसके लिए सबसे पहले तो मैं हर वारती को हर हिंदू को जम्मेदा ठेरा रहा हूं जो कि अचलक दोगवसाला के नाम पर दान लेते एं अपने घरों में पैसा लकते हैं गव के इसांट के चारे को खा जाते हैं दो दो कमई साला हैं य genomE यह चोम्मे उत्त्रपते सरकार की प्राइबिट गवसाला है औत्त्त्रपते व्हक्तर करी करते को साला में मात्रों 30 रुपए का एक गई में चारा आ 30 रुपए तो बर्कुल नाकाम ही है बर्कुल कोई खरचा नहीं उठा सकता है 30 रुपे में एक गईया का खरचा तीन सर रुपे कम से कम होना चाहिए जो प्राइवेट गोसाला कब से खुली है क्या स्थिति और रगवी दास बावा ने खुलवाई थी उसकी स्थिति अच्छी थी ये सर बताइए योगी-मोदी सरकार ये तमाम बरपूर कोसिस कर रही है गायो की मतलब दुर्गती हो रही है इसको लेके आप क्या कहेंगे नाम की खानी की विवस्ता है ना उनकी मतलब यह इलाज की विवस्ता है कि गाय मर जाती है तो एक अपती तक पड़ी रहती है वह दुर्गत ही हो रही है इसके पीछे आप किसकी कम्या मानते है यह अपने देश में पहली बार सोभागी की बात है कि एक ऐसा प्रदान मंत्री अपने प्रदेश में ऐसा मुख्यमंत्री काबिज है जो योगी है जो गोरक्ष पीट यह देखना पड़ेगा गोरक्ष नाजी से केवल नाम जुड़ा हुआ नहीं गोरक्ष नात है जब तक गाय की रक्षा करने की वो जो पीट है वो गोरकपुर में है और उसके मेहंत ही मुख्यमंत्री है और उसके बाद भी अपने प्रदेश में अगर गाय ही सुरक्ष नहीं है गाय की रक्षा नहीं होगी तक कैसी गोरक्ष पीट रह जाएगी यह तो हमारे मुख्यमंत्री जी के नाम को खराब करने के रिए मैं कहुंगा शडियनतर किया जा रहा है जो दू प्रातन बंती मानते हैं ऐसे लोग चाहते हैं तिये प्रकल्प किसी तरह से सफल नहीं हो जाए और इसलिए जब तक कलाई से इसको लागू नहीं किया जाएगा और ऐसे अधकारियों पर जिस जिले में जिस गवशाला में ऐसा को इत्याचार गवज पर पाया जाए गाए अगर ऐसा नहीं होगा तब तक यह सुधार लागू होना संबब नहीं है केवल मोदी जी और योगी जी के करने से नहीं होगा अधिकारियों को नीचे के अधिकारियों को भी समझना पड़ेगा कि बिना गाए कि अपने देश का कोई भवश्य नहीं है जी महाराजी ये बताईए गवों की ये दुर्गती हो रही है तमाम गाय अधर अधर मतलब ये सड़ी गली हुई मरी हुई पड़ी रहती है उनके लिए कोई इलाज की विवस्ता नहीं है एक एमूलेंस भी नहीं है इसको लेकर आप किसकी लापरवाई मानते क्या कहना चा लात है हाम investir आपको काम हो झाएगा ये हो जाएगा व हो जाएगा कोई काम नहीं हो रहा है गाय आज बी सालकों पर पड़ी होई है गाय आज भी अबारा गवाराग पूरी विवस्ता दे रही है लेकिन जमीनी इस तरह पर कोई काम नहीं हो रहा है तो मैं यह चाहता हूँ कि खम से कम योगी सरकार से कि आप थोड़े से और टाइट होएगा गाय की जो दुर्दसा हो रही है सबसे ज़्यादा दुर्दसा हो रही है किसानों की अभी किसी मत्रा के जले में काफी किसानों से मेरी बात चित हुई वो कह रहे है महाराज जी इस बार भी गयाओं बिल्कुल ने किया पिसली बार तब भी ऐन की सिवा की जाए ज़िए वो कहां जा रहा है कौन देखने वाला है और टौन सोनने वाला है कालें प्रaf Allies नहीं सिर्ण पर काम हो रहा है अब्रान больше गीयराना जा खथर ऑख्योंट खृमूरीक हैस सूंग दो हिर्ण Libisian Lush green lawns, state-of-the-art lightning. A perfect venue for wedding, launching and parties. Raj Gharana and Jyoti Garden, a JBD Banquets Enterprise. ऐसे ही लेटेस को बरे पाने के लिए, बेल इकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइप, शेर और सुच्क्राइब करें. घन्ने वाली.